हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है और आज मैं आप सभी के सामने वीडियो लेके आई हूँ कि बजाज के कार्ड से शॉपिंग कैसे करें। बजाज का अगर आपके पास ईएमआई कार्ड है और आपको नहीं पता कि बजाज का कार्ड को कैसे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे यूज करना है, कौन से प्रोडक्ट पे बजाज का कार्ड एप्लीकेबल है या नहीं है, उसको कैसे पता करें, चलिए देखते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैं अमेजोन की साइट पे जाती हूँ। ये हमारी अमेजोन की साइट ओपन हो गई। उससे पहले एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि जो आपका बजाज का कार्ड है, आप कहीं भी निकाल के रख लीजिए, कार्ड का नंबर नोट करके रख लीजिए। अगर आप लाइव करना करना चाह रहे हैं, नहीं तो आप बाद में भी कर सकते हो, इतना इतना टफ नहीं है, आप इजीली कर सकते हैं। बाकी आप सोच रहे होंगे आपके कार्ड में सीवीवी नंबर नहीं है, तो बजाज के कार्ड में सीवीवी नंबर नहीं होता है। और जब भी आप ये शॉपिंग साइट पे उसको एंटर करते हैं डेबिट या क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन में, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट आपका नहीं लेता और सेव हो जाता है विदाउट सीवीवी नंबर। चलिए देखते हैं कैसे करते हैं, ये सारी प्रोसेस मैं आपको बताती हूँ। उससे पहले मैं अपने मेरे कार्ड में दो प्रोडक्ट ऐड है, मैं उसको डिलीट कर देती हूँ। अब मैं आती हूँ अपनी, मुझे सर्च करना है सैमसंग। मैंने सैमसंग मोबाइल सर्च किया। मैं देखती हूँ मैं कौन सा, यही देख लेती हूँ, ये वाला मोबाइल को मैं ऐड करती हूँ अपने अमेजोन के कार्ट में। मैं डायरेक्ट बाय नाउ भी कर सकती हूँ, आपको पता ही विथ एक्सचेंज ये इतनी प्राइस है, विदाउट एक्सचेंज ये प्राइस है। बाकी मैं आपको अभी ऐड करके दिखा रही हूँ तो आप देख पा रहे हैं ये एट जी बी है, अच्छा मोबाइल है एम थर्टी थ्री और फाइव जी है, स्पेशली फाइव जी मोबाइल। अब जब भी आप मोबाइल लें तो ये हमेशा ध्यान रखना कि फाइव जी ही लें। और अब इसको मैं बाय नाउ करती हूँ। मेरे इसमें बजाज के कार्ड ऐड है तो मैं चेक कर लूँगी मेरी ईएमआई अवेलेबल है कि नहीं। इस बजाज के प्रोडक्ट पे ईएमआई कार्ड, अब ईएमआई अवेलेबल है। आप देख पा रहे होंगे अगर मैं सिक्स थाउजेंड थ्री मंथ की लेती हूँ तो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, और अगर मैं सिक्स मंथ की लेती हूँ तो three thousand two hundred fifty rupees है। तो इस तरीके से आप ईएमआई सिलेक्ट करके इसको प्लेस योर ऑर्डर करेंगे। जैसे आप place your order and pay करेंगे तो यहाँ पे आपसे ओटीपी पूछेगा। हाँ, और एक और चीज़ याद रखिएगा, अगर आपको आपके पास बाय डिफ़ॉल्ट ऐड नहीं है, मीन्स आपने पहले से ऐड नहीं करके रखा, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड पे जाना है, add debit card credit card, वहाँ पे आपका बजाज का कार्ड ऐड कर देना है। और जब भी आप कुछ भी बजाज से शॉपिंग करें तो उसको पहले से ही ऐड करके रखें, जिससे आपको ये कंफर्म होगा कि आप जो प्रोडक्ट लेने जा रहे हैं वो बजाज पे एप्लीकेबल अप्रूवल दे रहा है कि नहीं, वो बजाज के कार्ड से सेल हो रहा है कि नहीं। क्योंकि बहुत से प्रोडक्ट ऐसे हैं जो बजाज अप्रूवल नहीं देता उनको, तो वो बजाज की ईएमआई पे नहीं आते हैं।
तो जैसे कि इस प्रोडक्ट पे आ रहा था, अब मैं ऐसा प्रोडक्ट भी बताऊंगी जो आपको बजाज के ईएमआई से नहीं आ रहा है, जिससे आपको कंफर्म होगा कि कैसे चेक करते हैं बजाज की ईएमआई से आना। जैसे मैंने ये वाला मोबाइल अभी ऐड करके रखा, अभी आप देख पा रहे होंगे जब मैंने लास्ट आपको मोबाइल बताया था सैमसंग का तो वहाँ पे ईएमआई शो हो रही थी। अब यहाँ पे देखते हैं, इसको भी मैं डायरेक्ट बाय नाउ करती हूँ। अब आप यहाँ पे ये मैसेज देखिए, this payment method is not currently available for the purchase. मतलब जो ये वन प्लस का मोबाइल है ये वाला इस ईएमआई कार्ड से नहीं आ रहा है, तो आप दूसरा ईएमआई ऑप्शन चुन सकते हैं या दूसरा कार्ड ऐड कर सकते हैं। तो मैं यही कह रही हूँ कि आप इस बजाज के कार्ड को पहले से ऐड करके रखें। पहले से ऐड करके रखेंगे तो आपको पूरा चेकआउट पे नहीं जाना पड़ेगा, आप यहीं से चेक कर सकते हैं कि आपको ये प्रोडक्ट बजाज पे मिल रहा है कि नहीं। और आप कैसे ऐड करेंगे बजाज के कार्ड को ये भी बता देती हूँ। आप यहाँ पे डेबिट क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे जाएंगे और अपना बजाज का कार्ड ऐड कर लेंगे। यहाँ पे आपको कोई भी सीवीवी नंबर डालने की नीड नहीं है। जैसे ही आप कार्ड नंबर डालेंगे और एक्सपायरी डालेंगे, आपका ये अमेजोन या फ्लिपकार्ट हुआ ले लेगा। तो इसी तरीके से आपको जो भी आपको शॉपिंग करनी है इसी तरीके से करनी है बजाज के कार्ड से। और ध्यान रखिएगा बजाज का कार्ड कुछ ही प्रोडक्ट पे, जैसे आपको सैमसंग के कुछ मोबाइल पे एप्लीकेबल नहीं है बजाज का कार्ड, लेकिन कुछ मोबाइल पे जैसे मैंने आपको बताया कुछ पे एप्लीकेबल है। तो आपको ये पहले चेक कर लेना है, फिर आप बजाज के कार्ड से पे कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना। और ओटीपी आएगी, जैसे मैंने फाइनल मेथड बताई थी, ओटीपी आने के बाद आपको एक कंफर्म ओटीपी आने का सक्सेस हो जाएगा, आपका मेल भी आ जाएगा। उसके बाद मे बी आपके पास बजाज का कॉल आए कंफर्मेशन के लिए कि ये आपने ही ऑर्डर किया है, तो आप उसको यस कीजिए, नो कीजिए, जो भी आपको करना है वो कर सकते हैं। तो वैसे तो आपने ही ऑर्डर किया है तो आप यस ही करेंगे। तो इसी तरीके की वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.